नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी सुप्रीम कोर्ट के हरिक जयंती समारोह का करेंगे उद्घाटन, लॉन्च करेंगे सुप्रीम कोर्ट की नई वेबसाइट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार को सुप्रीम कोर्ट सभागार में digital supreme court report launch करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से दी गई जानकारी में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट की हरिक जयंती समारोह के दौरान प्रधानमंत्री नागरिक केंद्रित सूचना और प्रौद्योगिकी पहल का शुभारंभ करेंगे, जिसमें digital supreme court report, digital court 2.0 और सुप्रीम कोर्ट की नई वेबसाइट भी शामिल होगी। आपको बता दें कि डिजिटल सुप्रीम कोर्ट रिपोर्ट देश के नागरिकों को निःशुल्क और इलेक्ट्रॉनिक प्रारूप में सुप्रीम कोर्ट के फैसले उपलब्ध कराएगी। सूर्य और चंद्रमा के बाद अब नए मिशन की बारी, इनसैट थ्री डी एस के प्रक्षेपण की तैयारी कर रहा है इसरो। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो मौसम संबंधी उपग्रह इनसैट थ्री डी एस के प्रक्षेपण के लिए तैयारी कर रहा है। इसरो ने शनिवार को कहा कि इनसैट थ्री डी एस को G S L V F fourteen से लॉन्च किया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक फरवरी के मध्य में इसे प्रक्षेपित करने का लक्ष्य है। इनसैट थ्री डी एस विशिष्ट मौसम संबंधी उपग्रह है, जिसका प्राथमिक उद्देश्य मौजूदा कक्षा में इनसैट थ्री डी और थ्री डी आर उपग्रहों को सेवाओं की निरंतरता प्रदान करना और इनसैट प्रणाली की क्षमताओं को बढ़ाना है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा, राहुल गांधी 2 फरवरी को पाकुड़ से करेंगे शुरुआत। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर झारखंड प्रभारी गुलाम अहमद मीर, मंत्री आलमगीर आलम, विधायक बंधु तिर्की सहित अन्य नेताओं ने शनिवार की शाम को पाकुड़ सर्किट हाउस में बैठक की। बैठक में राहुल गांधी के 2 फरवरी को पाकुड़ आगमन, पाकुड़ में शाम को राहुल गांधी का संबोधन और लिट्टीपाड़ा प्रखंड क्षेत्र में उनके रात्रि ठहराव को लेकर चर्चा की गई। इस दौरान उनके रूट से लेकर आम लोगों की सहभागिता को लेकर भी चर्चा की गई। लोकसभा चुनाव 2024, लक्ष्मीकांत वाजपेयी झारखंड के चुनाव प्रभारी नियुक्त। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने शनिवार को झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल समेत विभिन्न राज्यों के लिए प्रदेश चुनाव प्रभारी और सह चुनाव प्रभारी की सूचना जारी कर दी है। लक्ष्मीकांत वाजपेयी को झारखंड का प्रदेश चुनाव प्रभारी नियुक्त किया गया है। विनोद तावड़े व झारखंड के पूर्व बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष व राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश को बिहार का दायित्व दिया गया है। पश्चिम बंगाल की जिम्मेदारी एमएलसी मंगल पांडे, अमित मालवीय एवं रांची की पूर्व मेयर व बीजेपी की राष्ट्रीय मंत्री आशा लकड़ा को दी गई है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की ओर से इसकी नियुक्ति की गई है। बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव एवं मुख्यालय प्रभारी अरुण सिंह द्वारा ये सूचना जारी की गई।
Jharkhand के इन स्कूलों में शुरू होगी अब एआई की पढ़ाई। Jharkhand council for Indian school certificate examination के तहत संचालित स्कूलों में अब नौवीं क्लास से ही बच्चों को artificial intelligence, machine learning, data science और रोबोटिक्स की पढ़ाई करवाई जाएगी। इसी सत्र से इसकी शुरुआत हो रही है। हैदराबाद में हुए नेशनल प्रिंसिपल कॉन्फ्रेंस में यह निर्णय लिया गया। साथ ही यह भी तय किया गया कि अगर कोई स्टूडेंट कंप्यूटर के क्षेत्र में उम्दा प्रदर्शन करना चाहता है तो वह अपनी इच्छा के अनुसार कंप्यूटर साइंस के साथ ही रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के विषय को भी जोड़कर आगे की पढ़ाई कर सकता है। साथ ही वोकेशनल कोर्स में टेन बैगलेस डे होगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस में लिए गए निर्णय के साथ ही लोयोला स्कूल बिष्टुपुर और गुलमोहर हाई स्कूल प्रबंधन ने इसी सत्र से स्कूल में रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की इसकी पढ़ाई शुरू करने की घोषणा की। अगले सत्र से के एस एम एस और जे ए एच तारापुर स्कूल में फिजिकल एजुकेशन की शुरुआत होगी। गुलमोहर हॉकी प्रिंसिपल प्रीति सिन्हा ने बताया कि हैदराबाद में हुए बोर्ड की बैठक में एआई और रोबोटिक्स जैसे विषयों पर खास तौर पर तवज्जो दी गई। Jharkhand CM Hemant Soren को ईडी का दसवां सम्मन, फिर कहा आप नहीं आएंगे तो हम आएंगे। जमीन घोटाला मामले में झारखंड के Cm Hemant Soren को ईडी ने दसवां समन भेजा है। ईडी ने मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर यह तय करने को कहा है कि 29 से 31 जनवरी के बीच वह कब पूछताछ के लिए आएं। पहले की तरह ईडी ने फिर लिखा कि अगर वह बयान दर्ज कराने नहीं आएंगे तो ईडी खुद उनके पास पहुंचेगा। इससे पहले 22 जनवरी को ईडी ने नवा समन भेजकर सीएम को पूछताछ के लिए 27 से 31 जनवरी का समय दिया था। 25 जनवरी को Cm Hemant Soren ने ईडी को पत्र लिखकर नौवें समन का जवाब दिया था। नौवें समन के बाद ईडी को भेजी चिट्ठी में Cm Hemant Soren ने अपनी व्यस्तता का हवाला दिया और कहा कि इस समन का जवाब बाद में देंगे। इधर ईडी ने 27 जनवरी को फिर से मुख्यमंत्री को समन भेजा है। झारखंड में बारिश के आसार नहीं, कपकपाती ठंड से मिलेगी राहत। रांची झारखंड में फिलहाल बारिश के आसार नहीं है। कपकपाती ठंड से भी लोगों को जल्द राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया कि तापमान धीरे धीरे चढ़ेगा और लोगों को धीरे धीरे ठंड से राहत मिलेगी। इस दौरान हवा की गति भी धीमी रहेगी, इस कारण धूप का असर दिखेगा। रांची का अधिकतम तापमान एक दिन में तीन डिग्री सेल्सियस के करीब बढ़ा है। शनिवार को राजधानी रांची का न्यूनतम तापमान 9.9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम केंद्र की माने तो अब लोगों को ठंड से राहत मिलेगी, तापमान धीरे धीरे चढ़ेगा। 28 से 31 जनवरी तक अधिकतम और न्यूनतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस तक की वृद्धि हो सकती है।
Jharkhand सिविल सेवा के 342 पदों पर निकली वैकेंसी, इस दिन से कर सकते हैं आप आवेदन। Jharkhand लोक सेवा आयोग जेपीएससी ने सिविल सर्विस परीक्षा 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आयोग कुल 342 पदों पर वैकेंसी निकाली है। अगर आप भी इस पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए 1 फरवरी से आधिकारिक website jpsc.gov.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई करने की लास्ट डेट 29 फरवरी है। परीक्षा का शुल्क भुगतान 1 मार्च तक किया जाएगा। रांची में दुष्कर्म के आरोपी की पिटाई, शरीर पर मला जहरीला तेल, मौत के बाद 17 लोग गिरफ्तार। रांची के अनगढ़ा थाना क्षेत्र के मेढ़ा गांव में एक दुष्कर्म के आरोपी की ग्रामीणों ने पिटाई कर दी, जिसके एक सप्ताह बाद उसकी मौत हो गई है। बताया गया है कि एक सप्ताह पहले पंचायत लगाकर आरोपी की पिटाई की गई। पिटाई के बाद उसके पूरे शरीर पर जहरीला भेलवा तेल मल दिया गया। युवक की मौत के बाद पुलिस ने 17 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के अनुसार सभी आरोपियों ने अपना अपराध भी स्वीकार कर लिया है। उन्होंने कहा कि दुष्कर्म के आरोपी को सबक सिखाने के लिए ऐसा काम किया गया था। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में 28 जनवरी को 3.22 लाख अभ्यर्थी होंगे शामिल। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 28 जनवरी व 4 फरवरी को होगी। 2025 पदों पर नियुक्ति के लिए इस परीक्षा में लगभग साढ़े छः लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। पहले दिन अर्थात 28 जनवरी को आयोजित होने वाली परीक्षा में लगभग 3.22 लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से परीक्षा के सफल संचालन के लिए राज्य के सभी 24 जिलों एवं अनुमंडल मुख्यालयों में 735 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। 4 फरवरी की परीक्षा को लेकर 28 जनवरी से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए आयोग की वेबसाइट पर लिंक प्रकाशित किया जाएगा। जमशेदपुर की बदलेगी तस्वीर, ट्रैफिक जाम से मिलेगी मुक्ति। गुजरात की कंपनी बनाएगी 3.5 किलोमीटर लंबा फ्लाईओवर। गुजरात अहमदाबाद की दिनेश चंद्र अग्रवाल और इवरा एस्कॉन की ज्वाइंट वेंचर कंपनी शहर में सकाची से मानगो के बीच 3.4 किलोमीटर लंबे फ्लाईओवर का निर्माण करेगी। फ्लाईओवर स्वर्ण रेखा नदी के ऊपर से गुजरेगा। इससे शहरवासियों को ट्रैफिक जाम से अस्थायी रूप से निजात मिलने की संभावना है। तकनीकी व वित्तीय बीड की समीक्षा के बाद L one I agency Dinesh Chandra Agarwal और इभरा एस्कॉन की ज्वाइंट वेंचर कंपनी ने टेंडर को अपने पक्ष में कर लिया है। पथ निर्माण विभाग के अभियंता प्रमुख कृष्ण कुमार लाल ने इस आशय का आदेश भी जारी कर दिया है। गौरतलब है कि 7 नवंबर 2022 को Cm Hemant Soren ने बिष्टुपुर गोपाल मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार समारोह में शहर के पहले फ्लाईओवर का शिलान्यास भी किया था।